आज़े साउट टेक सेवन एक्शन आज़े चारण सिंग सापरा जी मेरा सवाल बहुत डिरेक्ट और सिंपल है कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांदी जी और आप सभी लोगों नहीं 24 गंटे हो गए इस ट्वीट को फवाद हुसेन की राहूल ओन फायर इसके आपको इसम स्टेटमेंट देना चाहिए था कि हमारा आन्थरिक मामदा और हमको पाकिस्तान के स्टेटमेंट से ना अग्रीमेंट हैं और पाकिस्तान दूर रहे क्योंकि तरण साप्रा जी वही नेता यहा नरेंड्र मोदी को क्रिटिसाइज कर रहे तो जनता के मन में दो पैरलल मोधी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं और यह पाकिस्तान है जमारा दुश्मन मुल्क है साप्रा जी पहले आप कौन ही लोग कहां से आते ही हैं देखिए ऐसा है कॉंग्रिस पार्टी को फवाद ववाद चौधरी जैसे किसी भी लोगों से कोई लेना दना नहीं है मैं यह को पटा सकते हैं और हाउडी मोधी वहां अमेरिका में और्गनाईज कर सकते हैं तो यह फवाद चौधरी क्या है फवाद चौधरी तो एक तुछ्छा सा कोई नेता है पाकिस्तान का उसे तो ऑप्रेशन खोके के तहत कोई भी भारतिय जैनता पार्टी का नेता लपेट के कुछ भी कहलवा सकता है भई पाकिस्तान की तो ऐसी हालत है बुखे नंगे लोग है बुखे नंगों के सामने अगर कोई टुकडा हड़ी कोई डाल दी है तो वो हड़ी का फाइदा ले करके इस तरह की स्टेटमेंट आ रही और भारतिय जनता मैं भी सोच रहा था कि अभी इजेपी का और नरेंदर मोदी का पाकिस्तान से पुराना रिष्टा है आपको याद होगा कि 2014 में जब पहली वार शपत लेनी थी तब देश के प्रदान मंतरी ने नवाज शरीफ को बुला था यहां पे ऐस अ स्टेट गेस्ट उसके बाद में उनके जनम दिन पे बिन वाजपई ने तो बस चलाई थी यहां से लाहोर तक और अटल बिहारी वाजपई साहब तो गए थे वहां मिनारे पाकिस्तान पर भी जाकर के माथा टेक आता और पठान कोट क्या सब लोग भूल गए पठान कोट में आईसाई को रेड कार्पेट वेलकम यानि बॉम ब्ला जब इनकी सरकार थी वहां पर जमू कश्मीर में पीडीपी के साथ में एक तरफा युद्विराम कभी भी दो देशों की सेना के बीच होता है इन हमारी सेना ने पाकिस्तान के आतंगवादियों के साथ में युद्विराम किया ये मोदी जी की सरकार के सब्सक्राइब तो दिए कुके राष्टरबात पे स्वाल नहीं उठा रहा पर मैं ये स्वाल जरूर उठा रहाँ साप्राजी कि जो आज आपने stand लिया ये stand officially कॉंग्रेस पार्टी अगर ले लेती और repeatedly ले लेती तो ये स्वाल नहीं उठता जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बाते हैं किसी के गले नहीं उतरती लोग मजाग उडाते हैं बिलकुल बॉल हमारी कोट में नहीं है हमने फिर इनकी कोट में मैं फेक दूँगा बॉल देखे हमारे जब डॉक्टर मनमोन सिंग प्रधान मंतरी थे डॉक्टर मनमोन सिंग एक भी बार पाकिस्तान गए क्या मैंने तो दो दो प्रधान मंतरी बता दिये नरेंद्र मोधी बत जो की पाकिस्तान में गए एक नवाज शरीफ के जनम दिन पर बेगानी शादी में अब्दुल्ला दिवाना पहुच गए और दूसरे वहाँ पर मिनारे पाकिस्तान पर माथा टेक करके आए मैंने इनके डेप्टी प्राइम मिनिस्टर लाल कृष्ण अडवानी की बात की इसके उपर इन्होंने कोई उपतर नहीं दिया कॉंगरिस का प्रधान मंतरी डॉक्टर मनमोन सिंग वहाँ पर नहीं गए थे ये पहली बात दरसल प्रधीब जी बात यह है आप भी इनके चक्कर में इनके व्यू चकर में फस रहे हैं नरेंद्र मोदी और भारतिय जन्ता पार्टी इस देश के जो चुनावी मुद्दे है उस पर चर्चा नहीं करना चाहती है मुझे ये बता दे भारतिय जंता पाइटी के प्रवक्ता कि आप 400 पार का नारा लगा रहे हैं आप समिधान क्यों बदलना चाते भाई आपके एक नहीं 4-4 नेता भोल रहे हैं जोती मिर्दा भोल रहे हैं आनन धेगड़े बोल रहे हैं वो ललू सिंग बोल रहे हैं अरुन कि हमें 400 पार करा दीजिए हम देश का समिधान पर लेगे एक चीज़ और एक चीज़ और आप आरक्षन पर हमला क्यों करना चाते इसका उत्तर दीजिए ना आप आरक्षन पर हमला क्यों करना चाते आप जाती गर जंगरना क्यों नहीं कराना चाते देश के प्रदान मंत्र प्रजोल रेवन्दा के पास में क्यों पहुंच जाते हैं प्रजोल रेवन्दा जी सप्राजी प्रधान मंत्री उसके प्रचार ने गए सापरा जी अपने पॉइंट को दिया मैं आपको सबसे अधर टाइम डिबेट में दिये मैं एक सेकिन अब डिबेट आप कुछ भी गोलो ये नहीं सुनने वाला देखे परदीब जी वाकई में ये दो फेस का चुनाव खत्म हो गया और ये पूरा देश इंतजार कर रहा था कि हिंदू आ गया मुसल्मान आ गया पाकिस्तान की इंट्री क्यों नहीं हुई तो मुझे कोई अचंबा नहीं हुआ और देश भी आद बहुत अचंबित नहीं है कि अगर पाकिस्तान की इंट्री हो रही है तो मुझे लगरा कोई बहुत अचंबा होने जरूत नहीं है हम सब लोग पहले से फेमिलियर थे और जानते थे कि पाकिस्तान की इंट्री कही न यह तो लेटिस निवस है। क्या-क्या वाइदे और दावे। क्या-क्या मुझे बोलने देया। शुक्रिया मोदी जी बड़ी होडिंगे लगी थी। अच्छी करोड लोगों को लगा दिया कोवी सीड। और उससे पैसा भी ले लिया। धनुगाही भी किया। सुनिए सर परदीव साही, वो मुद्दा ना उचला जाए। पाकिस्तान का कोई आदमी बोले। जाएगी बटक जाएगी। आप जब जीतोगे तो जनता नहीं बटकी। कोई और जीतेगा तो बटकी ऐसा नहीं होता। जनता के समर्थेवान समर्थे पे उसके विजडम पे मत क्वेश्चन करिया। प्लीज बोलिए। चूतिया नहीं लग रहा है। चटक चूतिया लग रहा है। किश्वर जी। प्रदीब जी, कोई डिबेट होती हो तो एंकर की भूमी का बहुत मर्यादीत होती है। अगर एंकर ही 40 मिनिट बोल ले, तो बात पे जी जूट-जूट क्या बोलेंगे। बात पे तुम क्या जूट बोलोंगे। मैं अभी बता रहा हूँ, मेरी बात सुनो, ब्रदीब जी। चुनाव के अंदर कोई भी मुद्द चल नहीं रहा है। चल नहीं रहा है, तो अभी लेकिन पाकिस्तान के किसी मिनिस्टर को भारत के आंतरगत इलेक्शन में बोलना नहीं चाहिए। उसकी मैं निन्दा करता हूँ पाकिस्तान को तो जो पाकिस्तानने किया है उसकी सजा मिल ली चाहिए ये भी बह गोलता हूँ लेकिन चुनाव बहरत में किस मुद्धे पर हो रहे हैं चुनाव हो रहे हैं बेरोजगारी गिसान मांगाई और आरोग्य विवस्ता चिक्षन का खर्चा लोगों की परेशानियों पर हो रहे हैं, मोदी जी को और इसू पर बात करेंगे, तो तीसरे चरण के बाद शायद मोदी जी की पट्री पर गाड़ी आएंगी, नहीं तो मुझे लगता है, मोदी जी चुनाव हारने को जा रहे है, मोदी जी को इस वक्त लोग नकार आपके वक्त आपको मोदी जी की वज़े से चुनाव आरना पड़ेगा क्योंकि वो किसान की बात करते नहीं, रोजगार की बात करते नहीं, सुषा की बात करते नहीं, और अरोग्य की बात करते नहीं अभी आप पिछले 24 गंटे में 5 ट्वीट्स कर चुके आपकी पार्टी इंद्रा गांधी के समय में मैं को याद है ची तरीके से किस तरीके से इस्ट पाकिस्तान को आपने अलग करके बंगलादेश जो है नया मुल्क फॉर्म हुआ था हो स्ट्रॉंग नैशनलिजम है वो पार्टी का स्टैंड ही बोल रहा है तो इससे ज़्यादा आपको क्या चीए ये एक चीज दूसरी चीज बीजेपी के प्रवक्ता जब बात कर रहे थे तब मुझे याद आ रहा था और आपने भी अभी कहा कि देश की जनता जो है वो राष्ट्रवाद को प्रात्मिक्ता देती है निश्चित रूप से राष्ट्रवाद मेरी भी प्रात्मिक्ता है मेरी पार्टी की भी प्रात्मिक्ता है लेकिन उस राष्ट्रवाद का क्या करें जो सत्यपान मलिक ने बताया था कि जब पुल्वामा एटैक हुआ उन्होंने नरेंदर मोदी जी से बात कही और उन्होंने खुले आम कहा कि ये हमारी गलती की वज़े से हुआ ये हमारे इंटेलिजन्स फेलियर की वज़े से हुआ ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने उनको हेलिकॉप्टर नहीं प्रोवाइड किये ये हमारी गलती है ये सत्यपान मलिक ने देश के प्रधान मंतरी से कहा लेकिन देश के प्रधान मंत्री ने उनको चुप करा दिया तुम्हें शरम है कुछ? कुछ शरम है? और उसके बाद में आज ये 400 सीटे पार की बात करते हैं 400 किलो RDX कहां से आया, क्यूं आया ये पता नहीं लगा बाए नरेंदर मोधी आज तक इतने साल हो गए और 400 सीटे कहां से लानी है ये पता लगा लिया इन्होंने तो इस तरह का फरजी राष्टरवाद जो है न बीजेपी का ये देश की जनता जानती है कि समय आने पर ये अपना राष्टरवाद लाते हैं और अपनी वोटों की खेती करके निकल जाते हैं इन्हें कहिए कि देश के मुद्दों पर आए देश के मुद्दे महंगाई, विरोजगारी, आर्थिक विशमता आर्थिक विशमता, किसानों की समस्या, किसानों का उत्पीडन, महिला उत्पीडन इन तमाम सारे मुद्दों पे आईए, बताईए ना किस तरह से आर्थिक विशमता बढ़ रही है, अमीर और गरीब और गरीब हो रहा है, आज देश के 22 पूंजी पतियों के पास में 70 करोड जब्साजी रपैसे हैं, ये आर्थिक विशमता का उत्तर भी के सापरा जी, एक सो थीज करोड जंता जो है, एक सो थीज करोड जंता लवा था अब डान मंतरी करना चाहते हैं यह हां डेश में ताना चाहा है अब दो अखकर रहाँ है कि एक्टिंग ए आप पहले जवाब दीजे फिर मैं बोले प्रदीप जी इतनी बाते करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं कि डिवा एस्पी दविंदर सिंग जो पकड़ा गया था जिस आतंगवादी के साथ पकड़ा गया था वो आतंगवादी भारतिय जनता पार्टी का नेता था बारतिय जनता पार्टी की टिकेट पर वो MLA का चुनाव लड़ चुका है इसी तरह से एक लश्करे तोयबा को फिल्ड वर्क में सपोर्ट करने वाला व्यक्ति इनकी कॉर्पोरेशन का चुनाव जो है श्री नगर से वार्ड क्रमांग 30 से लड़ चुका है अरे पाप प्रे ये तो धोती खोल रहा है खतम बाई बाई टाटा गुड़ बाई गया